सवाल नमर एक खाने के तुर्णत बात पानी क्यों नहीं पीना चाहिए सवाल नमर दो सूरज डुबने के बाद घर में जारू क्यों नहीं लगाना चाहिए सवाल नमर तीन लंबे समय तक क्यों नहीं बैठना चाहिए सवाल नमर चार खेलना क्यों जरूरी है गाइस इस तरह का जनकारी यदि आपको लेना है तो वीडियो पर बने रहे हैं और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दिया चलिए दो वीडियो को सुरू करते हैं सवाल नमर एक खाने के तुरंत बाद पानी क्यों नहीं पीना चाहिए खाने में महजूत पोटीन और अन्य पोशक्ततों के और सोशन के लिए शरीर को समय देना चाहिए खाने के तुरंत बाद पानी पी लेने से इस प्रकिरिया पर असर पड़ता है इसलिए कहा जाता है कि खाना खाने के करीब 30 मिनट से एक घंटे तक पानी नहीं पीना चाहिए सवाल नमर दो सूरज डुबने के बाद घर में जारू क्यों नहीं लगाना चाहिए सूरज डुबने के बाद घर में जारू नहीं लगाना चाहिए दर असल ऐसा मानेता है कि साम के वक्त जारू लगाने से लक्षमी जी घर के बाहर चली जाती है एक वज़ा यह भी है कि पुराने जबाने में विजली नहीं होती थी सवाल नमर तीन लंबे समय तक क्यों नहीं बैठना चाहिए लंबे समय तक बैठने से विभीन अंगों को नुक्सान हो सकता है लंबे समय तक बैठे रहने से उप्यूक तरक्त की समस्य हो सकती है और कलेस्टरोर बढ़ जाता है बिल्कुल नहीं या बहुत कम बैठने वाले लोगों की तुलना में ज्यादा समय तक बैठने वाले को इन विमारीयों के होने की दुगनी असांका होती है सवाल नमर चार खेलना क्यों जरूरी है? जिस तरह दिमार का सही विकास के लिए सिक्षा जरूरी है उसी तरह सरेरिक विकास के लिए खेल महत्यो पूर्ण है सिक्षा के माध्यम से हम टीम भावना नहीं सिख सकते हैं लेकिन खेल से यहां संभव है यदि वीडियो आचा लाग होतों चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और चलिए दोस्तों बिलते हैं लोग नेक्ट वीडियो में तब तक लिए गुडबाई एंट्रेक के रहे हिन वने मातर